आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Hello friend, question ने बोला कि Vanderwaals forces in halogen increasing in the order, कौन से ऑर्डर में इंक्रीजिंग होगी वो हमें बताना है, ठीक है। Option A B C and D में से, ठीक है। तो देखो Vanderwaals फोर्सेज किस पे डिपेंड करती है, Vanderwaals जो फोर्सेज हमें गिवन है, ठीक है, Vanderwaals फोर्सेज मेरे डिपेंड करती है किस पे डिपेंड करती है, एक तो डिपेंड करती है सबसे पहले मास पे डिपेंड करती है, एंड अगर क्या हो जाए मास सेम हो जाए फिर उसके बाद किस पे डिपेंड करती है, सरफेस एरिया पर डिपेंड करती है, और कैसे डिपेंड करती है वो हमें देखते हैं, ठीक है। तो अब क्या होता है, जितना ज़्यादा मेरे पास क्या मास होगा ना, उतने मेरे पास क्या होगा, उतने मेरे पास क्या होगा, Vanderwaals फोर्स होगी, ठीक है। एंड जितना ज़्यादा मेरे पास क्या सरफेस एरिया होगा, ठीक है, सरफेस एरिया, उतने मेरे पास क्या Vanderwaals फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगी, ठीक है। अब देखो हमें क्या गिवन है, हमें गिवन है एफ टू, ठीक है, एंड देन क्या सी एल टू, एंड फिर क्या गिवन है मेरे को I B R two and I two, ठीक है। अब हम देखते हैं किसका मास सबसे ज़्यादा है, ठीक है। तो अगर हम बात करूँ मैं मास ऑफ एफ टू, तो मेरे पास मास ऑफ एफ टू कितना होता है, मास ऑफ एफ टू होता है नाइनटीन ग्राम, ठीक है। एंड सी एल टू का मास कितना होता है मेरे पास seventy one gram, and B R two का मास ऑलमोस्ट कितना होता है वन सिक्सटी के अराउंड होता है, एंड आई टू का मास कितना होता है ऑलमोस्ट टू फिफ्टी फोर होता है, ठीक है। अगर राउंड फिगर में लेके चलूँ, ठीक है। अब मैंने क्या बोला कि जितना ज़्यादा मेरे पास क्या होगा मास होगा, उतने मेरे पास क्या Vanderwaals फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होगा, ठीक है। मतलब मास के क्या डायरेक्टली है, ठीक है। तो मेरे पास मास सबसे ज़्यादा किसका है, मेरे पास मास सबसे ज़्यादा आयोडीन का, फिर उससे कम बी आर टू का, फिर उससे कम seventy one C L two का, एंड सबसे कम एफ टू का, ठीक है। तो मेरे पास मास का ऑर्डर क्या आ जाएगा, मास का सबसे ज़्यादा ऑर्डर क्या आएगा आई टू का, ठीक है, then B R two and then C L two and then F two, ठीक है। तो ये मेरे पास क्या होगा, मास का ऑर्डर आ गया, ठीक है। अब जो मेरा मास का ऑर्डर होगा वो मेरे पास क्या होगा, Vanderwaals फोर्स ऑफ अट्रैक्शन का ऑर्डर होगा, क्योंकि डायरेक्टली है, ठीक है। तो मेरे पास ऑर्डर क्या आएगा, I two B R two C L two F two, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा I two then B R two C L two F two, ठीक है। तो ऑप्शन ए मेरा क्या राइट आंसर होगा, ठीक है। Thank you.
Class six से ट्वेल्थ से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।